ये है HPGK320 Mechanical Keyboard ये मैंने अंडर 1400 उपीस में पर्चेस किया है बॉक्स में आपको कीकेप, पुलर, मैनुल एंड वारेंटी कार्ड मिलता है कीबोर्ड का फेस्ट इंप्रेसन काफी अच्छा है ये Mechanical Keyboard है तो इसमें Blue Switches यूज की है ये ज्यादा Loud होती हैं कंपेर्ड टू रेड एंड ब्राउन स्विचेस इंड इसमें Long Travel Keys हैं तो Fingertip Impact भी कम होगा आप ये देख सकते हो, Actuation Point 2.4 mm है और Operating Force 60 Gram है, तो 60 Gram मुझे काफी light लगा आराम से Key Press हो जाती है एंड स्विच की Life अप टू 50 मिलियन साइकल है Typing and Sound Test तो टाइप करते वक्त इसका Position थोड़ा सा High Rise है तो आपको Adjust होने में थोड़ा सा Time लग सकता है अगर आप Normal Keyboard से इसमें Shift करते हो तो एंड ये Lex को भी अपने Comfort के हिसाब से Adjust कर सकते हो अगर फिर भी Uncomfortable लगे तो फिर इसमें Palm Rest का कुछ जुगाट करके इसे Type कर सकते हो एंड इसमें RGB Backlight काफी Impressive हैं आप देख सकते हो इसमें Backlight के काफी सारे Mode and Patterns है फंक्शन के साथ ये सारे Key को प्रेस करके आप काफी सारे Patterns देख सकते हो आप ये कुछ Patterns देख सकते हो इंड नाइट में Backlight ऐसी कुछ लगती है एंड ये फंक्शन की सिर्फ RGB के लिए ही है इस Keyboard में Multimedia and Shortcut की Available नहीं है Multimedia and Shortcut की Compulsor ही चाहिए तो Red Gear Shadow Blood जैसे कोई दूसर आप्शन देख सकते हो एंड राइट साइट पे LED Indication Blue Color में है Num Lock के लिए Caps Lock के लिए Scroll Lock के लिए and Window के लिए Oral Keyboard की Build Quality काफी अच्छी है, Plastic Material में है, फिर भी काफी Heavy Feel होता है जो कि आप Keyboard का Weight Screen पे देख सकते हो एंड ये Wide 17 इंच है, तो Purchase करने से पहले देख रहना कि इतनी Space आपके PC Desk पे Available है या नहीं एंड USB and Cable की Quality भी काफी अच्छी है, PVC Material में Cable है, एंड काफी थिक है, एंड USB Gold Plated में दिया है एंड इसकी Length है 1.8 Meter Gaming Test, तो Gaming में ये Keyboard का Response काफी अच्छा है, एंड ये Blue Switch भी Gaming में काफी Enjoyable है तो Overall अगर आपको एक Keyboard अंडर 1500 रुपिस तक मिलता है, तो ये काफी एच्छी डिल है, क्योंकि इतने Comprise में Mechanical Keyboard कम ही मिलते है तो अगर आपको Membrane to Mechanical Key में Shift करना है, वो भी Comprise में, तो इसे 100% Consider कर सकते हो